आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hair fall के बारे में, यानी कि बालों के झड़ने के बारे में। देखिए, आज के समय में एक बहुत ही कॉमन समस्या है और लगभग हर किसी को इसका सामना करना पड़ता है। तो शुरुआत में हमें पता नहीं होता है कि हमारे बाल किस वजह से झड़ रहे हैं या फिर किस वजह से टूट रहे हैं, और इस चक्कर में हम कई सारे डॉक्टर के चक्कर काटते रहते हैं और अपने कई सारे पैसे भी बर्बाद कर देते हैं। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए कि आपके बाल किस वजह से टूट रहे हैं, जिससे आप उसका सही treatment कर सकें। तो आज की वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि Hair fall के क्या-क्या कारण होते हैं और आप कैसे जान सकते हैं कि आपका Hair fall किस वजह से हो रहा है। तो ये हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस है, हमने कई सारे पेशेंट पर ये ट्राई भी किया है। पहले हम जान लेते हैं कि Hair fall के क्या-क्या कारण होते हैं। तो देखिए, इसके छः मुख्य कारण होते हैं। पहला है जेनेटिक्स या फिर हेरिडिटी, दूसरा है hormonal imbalance यानी कि हार्मोन्स का ऊपर नीचे हो जाना, तीसरा है stress यानी कि तनाव, तनाव के कारण भी हमारे बाल झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। फोर्थ है यहाँ पर न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी यानी कि न्यूट्रिशन की कमी हो जाने के कारण भी हमारे बाल झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। नंबर फाइव है सीरियस इलनेस यानी कि यदि कोई लंबे समय तक बीमार रहता है तो भी उसका Hair fall हो सकता है, जैसे कि टाइफॉइड के केस में। एंड नंबर सिक्स है मेडिकेशन। देखिए, कुछ दवाइयाँ ऐसी होती है जिन्हें लेने से हमारा Hair fall स्टार्ट हो जाता है। तो ये छः मुख्य कारण हैं जिनके कारण हमारा Hair fall स्टार्ट हो सकता है। और देखिए, यहाँ पर आपके लिए एक अच्छी बात भी है कि यदि आपके बाल जेनेटिक्स के अलावा इन पांच वजह से गए हैं तो आपके बाल वापस भी आ सकते हैं, या फिर आपके बाल झड़ रहे हैं तो आपके बाल रुक भी सकते हैं। बस आपको उसका सही कारण जानना जरूरी है। जेनेटिक्स के केस में क्या होता है, जो हमारे बाल होते हैं वो पर्टिकुलर एक रीजन से जाते हैं और ये एक एज आने पर ही होते हैं, यानी कि सभी के नहीं होते हैं, किसी एक पर्टिकुलर एज आने पर ही होते हैं। तो आपको जानना ज़रूरी है कि आपके बाल किस वजह से झड़ रहे हैं। तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आपको इसके लिए कौन-कौन से test कराने चाहिए। देखिए, उससे पहले आपको यह जानना ज़रूरी है कि हमारे बाल किस तरह से बढ़ते हैं। देखिए, हमारे बालों में तीन तरह की फेस पाई जाती है। पहली है एनाजन, जो कि दो से छः साल की होती है, और हमारे जो सिर पे बाल पाए जाते हैं उसमें से नाइन्टी परसेंट बाल इसी फेज़ में होते हैं और ये ग्रोथ फेज़ होती है जिसमें हमारे बाल लगातार बढ़ते रहते हैं। इसके बाद आती है कैटाजन फेज़, जो कि एक से दो सप्ताह की होती है और इसमें हमारे बालों की ग्रोथ रुक जाती है क्योंकि ये रेस्टिंग फेज़ होती है। इसके बाद आती है टिलोजन फेज़, जो कि पाँच से छः सप्ताह की होती है। इसमें क्या होता है, जो हमारे बाल बड़े हो जाते हैं या फिर बूढ़े हो जाते हैं तो वो गिरना स्टार्ट हो जाते हैं। तो आप देखते होंगे कि आपके डेली कुछ बाल गिरते रहते हैं, तो वो इसी के कारण होता है, लेकिन उसकी जगह पर दूसरा नया बाल उग जाता है। तो ये एक नॉर्मल प्रोसेस होता है जो कि चलता रहता है। तो ये हमारे बालों की लाइफ साइकिल होती है। हम बात कर लेते हैं कि आपके बाल क्यों झड़ रहे हैं, तो आप इसे कैसे जान सकते हैं। तो पहला रीज़न था जेनेटिक्स। जेनेटिक्स में क्या होता है, जो आपके बाल जाते हैं वो एक पैटर्न में जाते हैं, जिसे कि हम मेल्स में मेल पैटर्न Hair loss कहते हैं और फीमेल्स में फीमेल पैटर्न Hair loss कहते हैं। तो ये एक पर्टिकुलर पैटर्न में होता है, यानी कि आपके बाल कुछ इस तरह से जाते हैं आगे से और पीछे से, तो ये मेल में होता है, जबकि फीमेल्स में कुछ इस तरह से आपका Hair loss होता है। लेकिन आपको यह जानना जरूरी है कि जो जेनेटिक्स के कारण Hair fall होता है वो एक पर्टिकुलर एज आने के बाद ही होता है और ये बहुत धीरे-धीरे होता है, यानी कि काफ़ी स्लो प्रोसेस होता है और इसमें आपके बाल भी काफ़ी धीरे-धीरे से जाते हैं और एक पर्टिकुलर एरिया से ही आपके बाल जाते हैं। लेकिन आपको अभी इसके बारे में नहीं सोचना है, आपको पहले दूसरे कारण जानने चाहिए, तो उनके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। इसके अलावा alopecia या फिर Hair loss के कई सारे टाइप होते हैं, जैसे कि androgenic alopecia, alopecia areata, traction alopecia, telogen alopecia and anagen alopecia. देखिए, यह एक बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके बारे में हम अलग से वीडियो में बात करेंगे। अब हम जान लेते हैं कि हमारे इंडिया में Hair fall का मुख्य कारण क्या है और इसके लिए कौन-कौन से टेस्ट आपको कराने चाहिए। देखिए, यहाँ पे हमने मेल्स एंड फीमेल्स दोनों के बारे में बात की है। तो पहले हम बात कर लेते हैं मेल की, यानी कि मेल्स में हेयर चेकअप के लिए कौन-कौन से test कराए जाते हैं। तो यहाँ पर है thyroid, vitamins, hormones, DHT, autoimmune and minerals. तो आपको करना क्या है, आपको पहले देखना है कि आपको इनमें से किसकी कमी के सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं, फिर आपको उसी का test कराना है। तो इसके बारे में भी हम आपको आगे बताएंगे। फीमेल्स में इसके लिए thyroid, vitamins, hormones, iron, autoimmune and minerals के test कराए जाते हैं। लेकिन आपको ये सारे test नहीं कराने, आपको केवल वही test कराना है जिसके आपको सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं, यानी कि जिसकी कमी के सिम्टम्स आपको देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर हम आपको कुछ ऐसे test के बारे में बता देते हैं जो कि बहुत कॉमन है, यानी कि 90% लोगों के बाल इसकी वजह से ही टूटते हैं। तो पहला test है यहाँ पर थायराइड का test. तो थायराइड की वजह से यदि किसी को हाइपोथायरॉयड हो जाता है तो उसके बाल झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। तो इसके लिए आप टी एस एच का test करा सकते हैं यदि आपको थायराइड के सिम्टम देखने को मिल रहे हैं। तो पहले आपको अपने सिम्टम को मैच करना है कि आपके सिम्टम्स थायराइड वाले हैं, तो उसके बाद आपको इसका test कराना चाहिए। देखिए, हमारे इंडिया में Hair fall का दूसरा मुख्य कारण है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी। तो आपको इसका भी blood test करा लेना चाहिए यदि आपके इसके सिम्टम मैच कर रहे हैं। तो इसमें क्या-क्या सिम्टम आपको देखने को मिलते हैं? बोवेल प्रॉब्लम्स, यानी कि हमें कॉन्स्टिपेशन और डायरिया रहता है। हेयर प्रॉब्लम्स, हमारे बाल झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। मेंटल प्रॉब्लम्स आती हैं, यानी कि हेडेक, डिप्रेशन होना स्टार्ट हो जाता है, कमजोरी रहती है और मसल क्रैम्प्स रहते हैं और माउथ अल्सर रह सकते हैं। तो ये सभी इसके सिम्टम्स होते हैं। यदि आपको ये सभी सिम्टम देखने को मिल रहे हैं तो आपको अपना विटामिन बी ट्वेल्व का test कराना चाहिए। देखिए, Hair fall का तीसरा मुख्य कारण है विटामिन डी की कमी। यदि किसी में विटामिन डी का लेवल कम रहता है तो भी उसका Hair fall हो सकता है। तो इसके क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं? इसमें हमारी बोन लॉस होना स्टार्ट हो जाती है, यानी कि हमारी हड्डियाँ कमज़ोर होना स्टार्ट हो जाती हैं, हमारे बाल जाना स्टार्ट हो जाते हैं, हमारी मसल्स में पेन रहता है, हमें काफ़ी डिप्रेशन रहता है और हमारा ब्लड प्रेशर काफ़ी बढ़ा हुआ रहता है। तो यदि आपको ये सभी सिम्टम देखने को मिलते हैं तो आपको अपना विटामिन डी का test कराना चाहिए। यदि आपका विटामिन डी कम मिलता है तो आपको उसे पूरा करना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से भी आपके बाल टूटना स्टार्ट हो जाते हैं। पर Hair fall के लिए अगला test है आयरन या फिर फेरिटिन test. तो ये मेनली फीमेल्स में देखने को मिलता है, यानी कि फीमेल्स में आयरन की कमी के कारण उनके बाल झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं।
तो यदि आप में काफ़ी कमजोरी रहती है, थकान रहती है और आपका Hair loss हो रहा है तो आपको अपना आयरन का test कराना चाहिए। तो फीमेल्स में बालों का झड़ना एक बहुत ही कॉमन समस्या है जो कि आयरन की कमी के कारण हो सकती है। यहाँ पर हम आपको कुछ ब्लड रिपोर्ट भी शेयर कर देते हैं। तो ये एक पेशेंट की रिपोर्ट है जिसका हमने test कराया था। तो ये है टी एस एच का test, यानी कि थायराइड का test. तो इनका लेवल आया था 5.44, जो कि नॉर्मल होता है 0.55 से 4.78। तो इनका इसी के कारण इनका Hair loss होना स्टार्ट हो गया था और इन्होंने इसे सही कर लिया था तो इनका Hair fall होना बंद हो गया था। तो यदि आपका भी टी एस एच बढ़ा होता है तो आपका Hair fall होना स्टार्ट हो सकता है। तो यदि आप इसे ठीक कर लेंगे तो आपका Hair fall दोबारा से बंद हो जाएगा और आपके जो बाल चले गए हैं वो भी वापस आ जाएंगे। यहाँ पर हमारे पास दूसरी रिपोर्ट है आयरन डेफिशिएंसी प्रोफाइल की, यानी कि आयरन की रिपोर्ट। तो इनका आयरन सीरम है यहाँ पर 61, तो नॉर्मली होता है 65 से 175, और इनका ट्रांसफेरिन है 172, जो कि नॉर्मली होता है 200 से 360 के बीच में। तो इस तरह से आप अपना आयरन का test भी करा सकते हैं। और यहाँ पर तीसरी रिपोर्ट है विटामिन डी और विटामिन बी ट्वेल्व की। तो एक पेशेंट थे जिनका विटामिन डी काफ़ी कम आया था 8.69, और इसकी नॉर्मल वैल्यू होती है 30 से 100 के बीच में। तो इनका ये काफ़ी कम था, जिसके कारण इनका Hair fall होना स्टार्ट हो गया था। और जब इन्होंने इसे पूरा कर लिया तो इनके बाल वापस से आ गए थे। तो इस तरह से यदि आपका विटामिन डी कम रहता है तो आपके बाल झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। और यहाँ पर इनका विटामिन बी ट्वेल्व भी थोड़ा सा कम था, जो कि नॉर्मली 211 से 911 होना चाहिए और इनका 181 था। तो इस तरह से आप अपना blood test कराकर अपने बालों के झड़ने का कारण जान सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही था। आगे भी हम इस पर डिटेल में वीडियो अपलोड करेंगे जिसमें हम Hair fall के हर टाइप को अच्छे समझाएंगे। तो इसलिए यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे भी आपको हमारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank you very much.